Welcome to War of Aspirant channel. और दोस्तों आप लोगों को ऑलरेडी पता है कल datesheet आ चुकी है और कल गाइडलाइंस भी आ चुकी हैं और मैंने सारी की सारी जो गाइडलाइंस हैं आपको कल एक सत्रह मिनट की वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन की हैं। फिर भी बहुत सारे डाउट हैं, वो डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। बीएससी nursing के डाउट हैं बताने वाला हूँ, एलएलबी के डाउट हैं, बीए एलएलबी के डाउट हैं, बीबीए, बीसीए, बहुत सारे डाउट हैं, बीएड वालों के डाउट हैं, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उन सब पर भी चर्चा होने वाली है। वीडियो लंबा हो जाता है क्योंकि फैक्ट्स बहुत सारे हैं बताने के लिए। सबसे पहले ना मैं जो datesheet आई है उससे संबंधित जितना भी कंफ्यूजन है उसको दूर करता हूं। आप लोग ऑलरेडी जानते हैं बीए बीएससी बीकॉम के जो पेपर होने वाले हैं वो आठ जुलाई से हैं और रेगुलर प्राइवेट एक्स स्टूडेंट एकल विषय वाले श्रेणी उन्नयन परीक्षाएं और बैक पेपर दो हज़ार बीस इनके पेपर होने वाले हैं। कब से? आठ जुलाई से, ये बात आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। और इसके अलावा आपका जो पेपर होने वाला है वो डेढ़ घंटे का होगा, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट है नहीं। अब जरा datesheet को समझ लेते हैं। datesheet कुछ स्टूडेंट्स को समझ नहीं आ रही है, कोड से संबंधित बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो रहा है, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए ये datesheet का प्रारूप आपके सामने आप लोग देख सकते हैं। ये जो थर्ड शिफ्ट साढ़े बारह से दो पी एम है ये सेकंड ईयर का है और इधर जो ये फोर्थ शिफ्ट है साढ़े तीन से पाँच ये final year का है, ठीक बात आई समझ में? आप समझने की कोशिश करना। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। देखिए ध्यान से, मैं थोड़ा जूम कर लेता हूं जिससे कि आपको ये बात आराम से समझ में आ जाए। जैसे यहां पर एग्जाम्पल के लिए देखिए आठ जुलाई दो हज़ार इक्कीस को बी ए एंड बी एस सी का मैथ्स का एग्जाम है। आप लोग देख सकते हैं कि आपका इसी डेट में पेपर कोड, दो पेपर कोड इन्होंने एक साथ दे रखे हैं, ए एंड बी दो सौ सत्ताईस और ए एंड बी दो सौ अट्ठाईस। आपको इनमें से कोई सा एक अपनी मर्जी से, आपकी अपनी इच्छा होगी, आपको इनमें से जो भी आसान लगता हो, जो भी इजी लगता हो, उस पेपर को दे आइए। अब आपको मान लीजिए two twenty eight A and B two twenty eight आसान लगता है तो आप इसका पेपर दे दीजिए और इसी के जैसे मार्क्स आपको टू ट्वेंटी सेवन में मिल जाएंगे, इसी के जैसे मार्क्स, ठीक है। अब काफी स्टूडेंट्स को, अच्छा एक और एग्जांपल लेते हैं, एक और एग्जांपल लेते हैं, जैसे बीए का एग्जांपल लेते हैं। यहां पर देखिए नौ जुलाई, नौ, अ, यहां पर देखिए नौ जुलाई बीए में पॉलिटिकल साइंस का सेकंड ईयर का तो नहीं है, final year पे आ जाइए। आप लोग देख सकते हैं यहां पर principles of public administration, Indian political thought और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, तीन कोड एक साथ दे रखे हैं। भैया तीनों कोडों के पेपर नहीं होने हैं, आपको इनमें से कोई सा एक पेपर देना है। या तो आप एट थ्री थ्री एट का दे दीजिए, या आप ए तीन सौ उनतालीस का दे दीजिए, या, या आप ए फाइव फोर्टी का दे दीजिए, आपकी मर्जी है। और मान लो आपको ये अच्छा लगा कि मुझे तो ए थ्री थ्री नाइन का देना, तो इसी के अकॉर्डिंग आपको ए थ्री थ्री एट वाले सब्जेक्ट में और फाइव फोर्टी वाले में आपको मार्क्स मिल जाएंगे। मुझे उम्मीद है आपको ये बात अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है। एक और एग्जांपल समझिए, यदि नहीं समझ में आ रहा है, सेकंड ईयर बीएससी का देखिए स्टेटिस्टिक्स, आप लोग ऑलरेडी देख सकते हैं कि तीन कोड यहां पर लगातार दे रखे हैं, B two ninety four, B two ninety five, B two ninety six. कहने का मतलब आपको इनमें से कोई सा एक पेपर देना है, तीनों नहीं देने। अब देना कौन सा है वो आपकी इच्छा पर डिपेंड करता है, आपको कौन सा आसान लगता है वो इस बात के ऊपर डिपेंड करता है। भाई यदि आपको two ninety five, B two ninety five, अ, ये सर्वे सैंपलिंग आसान लगता है तो आप इसको देके आइए।
यदि आपको स्टैटिस्टिकल यदि आपको स्टैटिस्टिकल इन्फरेंस अच्छा लगता है तो आप उसको देकर कहिए, आपकी मर्जी होने वाली है। बात आ रही समझ में? तो इस तरह से चीज़ों को आसान रखिए और चीज़ों को समझते हुए चलिए, कोई मुश्किल चीज़ नहीं है। आपके सामने पूरी की पूरी क्लियर datesheet आपके सामने, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, ठीक है। और भी समझाने की कोशिश करता हूँ, यदि अभी भी बात नहीं समझ में आ रही है तो और समझ लीजिए अच्छे से। देखिए मेन चीज़ क्या है कि जैसे कई लोगों के माइंड माइंड में, कई स्टूडेंट्स के माइंड में ये डाउट आ रहा है कि हमने जो पेपर दे दिया है क्या उसका पेपर वापस देना पड़ेगा। देखिए 12 अप्रैल को, हाँ शायद ट्वेल्थ अप्रैल को आपने जो एग्ज़ाम दिया होगा, यदि आपका उस कोड का पेपर अच्छा गया है, फॉर एग्जाम्पल जैसे मान लीजिए किसी का मैथ्स का पेपर हुआ और आपका जो मैथ्स का पेपर हुआ, आपको ये लग रहा है कि नहीं हमारा वो पेपर था अच्छा गया था, तो आपको बाकी कोड में पेपर देने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लेकिन आपको लगता है कि उस टाइम पर आपने जो 12 अप्रैल में पेपर दिया था वो अच्छा नहीं हुआ था, तो अब आप पेपर दे सकते हैं अदर कोड का, लेकिन ध्यान रखना आपको जो फिर सारे के सारे कोड्स में मार्क्स मिलेंगे ना मैथ्स के, वो जो अब आप पेपर दे के आओगे उसके अकॉर्डिंग ही मिलेंगे, ये बात भी ध्यान रखना। एग्जाम्पल के लिए और समझिए, देखिए जैसे बीए वाले हैं, सब्जेक्ट इनका इंग्लिश देख सकते हैं आप लोग, इंग्लिश है, और सेकंड ईयर में इनके दो कोड, इन दोनों में से कोई सा आपको एक देना है, या तो आप eight two zero nine old दे लीजिए या आप एट टू टेन ओल्ड दे लीजिए, आप इनमें से कोई सा एक एग्जाम दे दीजिए और जो एक एग्जाम आप देंगे उसी के बेस पर आपको दूसरे वाले के मार्क्स मिल जाएंगे सेकंड ईयर। ऐसे ही final ईयर में, final ईयर में भी आप ए थ्री जीरो नाइन और ए थ्री टेन में से कोई सा एक दे दीजिए और दूसरे वाले के मार्क्स आपको मिल जाएंगे। बात आ रही है, मुझे उम्मीद है सबको ये बात अच्छे से समझ में आ रही होगी, ठीक है। चलिए और एग्जाम्पल ले लेते हैं। मैं देख रहा हूँ कोई बी कॉम का मुझे दिख जाए, वन मिनट में देख लेता हूँ datesheet में बी कॉम का समझाने की मैं कोशिश करता हूँ आप लोगों को। बी कॉम का मुझे एग्जाम दिख जाए, वेयर इज बी कॉम, अच्छा आ जाइए, देखिए बी कॉम का मुझे दिख गया है, काफ़ी डाउट बी कॉम से भी आ रहे हैं, तो आप लोग भी देखिए ध्यान से। देखो यहाँ पर उम्मीद है आपको ये दिख जाएगा, नहीं दिखेगा मैं थोड़ा और जूम कर देता हूँ इसे, जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। देखिए 22 जुलाई को आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर बी कॉम में, यहाँ पर आप देखिए C two zero one, C two zero one, C two zero two. आप ये ओल्ड और न्यू आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, ठीक है। आप देखो आपको यहाँ पर कोई सा एक देना है इन दोनों में से, सी दो सौ एक और सी दो सौ दो में से कोई सा आपको एक देना है, कोई सा भी एक। सी टू हंड्रेड वन में से और सी टू हंड्रेड टू में से आपको कोई सा भी एक देना है, दोनों नहीं देने हैं, कोई सा भी एक। और जो भी आप एक दे करके आएंगे उसी के अकॉर्डिंग आपको मार्क्स मिलेंगे। मैं फिर बता रहा हूं, यदि कोई कोड पहले ऑलरेडी हो चुका है और आपको लगता है कि आपका वो एग्जाम अच्छा हुआ था तो आपको वापस देने की जरूरत नहीं है, और यदि आपको लगता है कि नहीं गड़बड़ हो गई थी, पता नहीं पास होंगे नहीं होंगे, तो आप वापस से किसी दूसरे कोड का पेपर दे दीजिए। आपको देखिए, सुनो मेरी बात ध्यान से, आपको हर सब्जेक्ट के लिए किसी एक ही कोड की प्रिपरेशन करनी है केवल, और वो भी डेढ़ घंटे का एग्जाम देके आना उसमें भी।
आपको हर सब्जेक्ट के किसी केवल एक ही कोड के पेपर की प्रिपरेशन करनी है, केवल किसी एक ही कोड के पेपर की, हर सब्जेक्ट की, ये बात ध्यान रखना, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल, मैं एक एग्जाम्पल से समझाने की और कोशिश करता हूँ। मान लीजिए आपके छह पेपर हैं दो दो के ग्रुप में, ठीक है, दो दो के ग्रुप में, तो आपको उन दो दो के ग्रुप में से केवल और एक एक पेपर देना है, यानी तीन पेपर देने हैं। समझ पा रहे हो मेरी बात? इस तरह से। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जो datesheet है वो समझ में आ रही होगी। इसी तरह से बहुत सारी चीज़ें से आप यहाँ पर देखिए बीए फिलोसफी है, तो अब ये यहाँ पर दो कोड दे रखे हैं, इनमें से आपको कोई सा एक देना है, सेकंड ईयर का है। इधर final ईयर वालों में देखिए, final ईयर में यहाँ पर तीन कोड दे रखे हैं, इनमें से आपको कोई सा एक पेपर देना है, कोई सा भी एक देना है। मुझे उम्मीद है आपको ये जो datesheet वाली बात है ये समझ में आ रही होगी, ठीक है। अच्छा, अब बात आती, अच्छा एक और चीज़ से मैं आपको जरा समझाने की कोशिश करता हूँ। जैसे आप लोगों ने अपने पुराने एडमिट कार्ड जरूर देखे होंगे, ठीक है। आपने यदि अपना आ, कभी पुराना एडमिट कार्ड देखा होगा तो वहां पर जरा चीज़ों को समझने की कोशिश करना। देखो मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ और समझाता हूँ। आपने कभी एडमिट कार्ड देखा होगा तो देखो यहाँ पर मैं, मैंने एक एडमिट कार्ड लिया है, देखिए यहाँ पर ध्यान से आप लोग ऑलरेडी देख सकते हैं। देखिए सब्जेक्ट तो हिस्ट्री है, लेकिन आप देख, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर जो कोड है 415 पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ इंडिया, 416 हिस्ट्री ऑफ इंडियन कल्चर, देख पा रहे हैं आप लोग। भाई paper one paper two subject history के ही ये दो पेपर हैं। बहुत सारे लोग कह रहे हैं ना हमें कोड नहीं समझ आ रहा, सब्जेक्ट नहीं समझ आ रहा। सब्जेक्ट तो हिस्ट्री है, लेकिन पेपर कितने हो रहे हैं उसके, दो, दो कोड में उसके पेपर हो रहे हैं। जैसे सब्जेक्ट तो पॉलिटिकल साइंस है, लेकिन आप पेपर देख रहे हो दो कोड के पेपर हो रहे हैं। सब्जेक्ट तो सोशियोलॉजी है, लेकिन आप देख रहे हो पेपर में दो कोड में पेपर हो रहे हैं। तो आपको जैसे हिस्ट्री है तो हिस्ट्री में से इनमें से कोई सा एक, पॉलिटिकल साइंस है इनमें से कोई सा एक देना थ्री थ्री एट और थ्री थ्री नाइन में से, सोशियोलॉजी तो इनमें से कोई सा, ये एग्जाम्पल लिया मैंने, केवल एग्जाम्पल, ये तो एक पुराना एडमिट कार्ड है, ये तो मैंने एक एग्जाम्पल लिया आपके सामने, केवल और केवल एक एग्जाम्पल। बात आ रही समझ में? ये मेन सब्जेक्ट होता है, ये उसके पार्ट्स होते हैं। तो आपको इसमें से कोई सा एक पेपर वन पेपर टू में से कोई सा एक पेपर वन पेपर टू में से कोई सा एक पेपर वन पेपर टू में से कोई सा एक। मुझे उम्मीद है यार अब तो आपको ये बात समझ में आई होगी। यदि अभी भी नहीं आई है तो आप लोग पूछ सकते हैं comment बॉक्स में, ठीक है। और देखिए बहुत सारे डाउट रह जाते हैं, बहुत सारी चीज़ें नहीं बता पाता हूँ मैं, क्योंकि कई बार क्या होता है ना वीडियो बन रहे टाइम चीज़ें याद नहीं रहती हैं। अच्छा अब आते हैं बीएड वालों पे। बीएड वालों के बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं। भैया बीएड वालों मेरी बात ध्यान से सुनो, आपके जो एग्जाम की जो datesheet है वो आ जाएगी, ठीक है, अभी तक तो शायद नहीं आई है। और आपके जो एग्जाम को जो शेड्यूल किया गया है वो 20 से लेकर के 29 जुलाई तक, 20 जुलाई से 29 जुलाई तक आपके एग्जाम्स को शेड्यूल किया गया है, ठीक है। चलो अब देख लेते हैं आप लोगों से संबंधित क्या-क्या खबरें हैं, क्या-क्या चीज़ें हैं। पहले तो मैं ऑलरेडी आपको गाइडलाइंस तो समझा चुका हूं पहले से पहले ही, ठीक है। अब देखिए इस तरह होंगी विश्वविद्यालय की परीक्षाएं। मैं इसको और जूम कर लेता हूं जिससे कि आप लोग अच्छे से इसको देख पाएं। देखिए अंतिम वर्ष और अंतिम सेमेस्टर के पेपर 8 जुलाई से 8 अगस्त तक होने वाले हैं, ठीक है, ये तो आप लोग ऑलरेडी जानते हैं। यूजी फर्स्ट ईयर में ऐसे छात्र जो 2019-20 की परीक्षा में बिना परीक्षा ही सेकंड ईयर में प्रमोट हो गए तो उनको पेपर देना है। ये वाली बातें मैं आपको जो एक्चुअल गाइडलाइन है, जो एकदम ऑफिशियल गाइडलाइन है, वहाँ से मैं ये बातें सारी की सारी समझा चुका हूँ। आप वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा, आपको बहुत अच्छे से वहाँ पर समझ में आ जाएगा। ठीक है। अच्छा, मैं यहाँ पर ये देख लेता हूँ कि आपको कोई और चीज़ समझाने वाली है, यदि और कुछ चीज़ समझाने वाली होगी तो मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। अच्छा, बहुत सारे डाउट आ रहे हैं बीएससी nursing के। देखिए बीएससी nursing वालों मेरी बात सुनो ध्यान से। बीएससी nursing का ये है कि बीएससी nursing में आपके जो एग्जाम्स हैं वो पोस्टपोन कर दिए गए थे, सेकेंड ईयर के और फोर्थ ईयर के होने थे और वो भी पोस्टपोन कर दिए गए थे। और पोस्ट और पोस्टपोन करते टाइम ये कहा गया था कि जो नया एग्जाम शेड्यूल है वो सितंबर और अक्टूबर में आएगा। और अभी जब कैंसिलेशन का नोटिस आया था datesheet को, उसमें बीएससी nursing का कोई जिक्र नहीं था। आपके यथावत के पोस्टपोनमेंट आपका बना हुआ है, आपके एग्जाम्स अभी इस ये जो पीरियड है 8 जुलाई से 8 अगस्त, इसमें नहीं हो रहे हैं। ठीक है, बीएससी nursing के एग्जाम अभी नहीं हो रहे हैं, शेड्यूल आएगा बाद में ही इनका। ओके, चलिए मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं कि जो एग्जाम्स होने हैं बीएड वालों के, तो बीएड वालों के एग्जाम्स जो हैं वो 20 जुलाई से 29 जुलाई तक इनकी परीक्षाएं कराई जाने वाली हैं। 20 जुलाई से लेकर के 29 जुलाई तक बीएड की परीक्षाएं होनी है। आप लोग ऑलरेडी देख सकते हैं, यहां पर देखिए ध्यान से, बीएड की परीक्षाएं 20 जुलाई से 29 जुलाई तक कराई जाएंगी। तो बहुत सारी चीज़ें मैं आपको आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूं, पहले ही मैं बता चुका हूं। एलएलबी के बारे में बहुत सारा डाउट आ रहा है। देखिए एलएलबी और एलएलएम और बीएलएलबी, इसमें जो पेपर होने वाला है वो केवल फर्स्ट सेमेस्टर का, एलएलबी वाले सुन लीजिए पहले, एलएलबी थ्री इयर्स, इसमें एलएलबी थ्री इयर्स में केवल पेपर जो होगा वो फर्स्ट सेमेस्टर का होगा, सिक्स्थ सेमेस्टर का होगा एलएलएम में फर्स्ट सेमेस्टर का पेपर होगा और फोर्थ सेमेस्टर का होगा, और बीएलएलबी में टेंथ सेमेस्टर के पेपर होने वाले हैं। ठीक है, इसके अलावा बाकियों के नहीं हैं। बीबीए और बीसीए में सिक्स्थ सेमेस्टर के पेपर होंगे, बीबीए और बीसीए में सिक्स सेमेस्टर के पेपर होंगे, उनकी जो datesheet है वो यथावत बनी हुई है। ठीक, अच्छा, इसके अलावा और बहुत सारे जो डाउट्स आ रहे हैं, काफ़ी सारे मेडिकल कोर्स के कोर्सेज हैं, उनसे संबंधित डाउट हैं। देखिए आपके जो ऑलरेडी datesheet आई थी प्रोफेशनल कोर्सेज में, आप लोगों की जो ऑलरेडी datesheet आई थी उसी के हिसाब से आपके जो एग्जाम शेड्यूल है वो यथावत बना हुआ है। और एलएलबी के बारे में, बीएलएलबी के बारे में और एलएलएम के बारे में datesheet वापस से नई datesheet आ जाएगी, वापस नई datesheet आ जाएगी, तो परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। अभी मुझे लग रहा है मुझे और भी पार्ट्स बनाने पड़ेंगे, मैं आप लोगों के कमेंट्स देखूंगा और देखूंगा क्या डाउट किस किस हिसाब से आ रहे हैं, उसी हिसाब से मुझे और भी पार्ट्स बनाने पड़ेंगे। मुझे लग रहा है और भी वीडियोस मुझे बना करके अपलोड करनी पड़ेंगी, क्योंकि कई बार काफ़ी सारे जो कमेंट्स हैं उनका आंसर वैसे तो मैं करता हूँ, पूरी कोशिश करता हूँ कि सभी comment का आंसर हो जाए, लेकिन कई बार कुछ comment स्किप भी हो जाते हैं, तो ये मत समझना जानबूझ के स्किप किए हुए हैं। कई बार क्या होता है, मतलब जब नोटिफिकेशन comment का आता है तो कई बार वो स्किप हो जाता है, दिखते नहीं हैं। ठीक है, चलिए, तो मुझे उम्मीद है आपको ये datesheet वाली बात समझ में आई होगी। यदि किसी को गाइडलाइंस समझनी है, गाइडलाइंस के लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, लगभग सत्रह मिनट की है, वो आप देख सकते हैं, वहाँ पर मैंने अच्छे से एक्सप्लेन किया है। और यदि वापस गाइडलाइन को एक्सप्लेन करूँगा ना तो ये वीडियो ही आधे घंटे से भी पार चली जाएगी। देखता हूँ मैं आप लोगों के डाउट किस हिसाब से आते हैं, उसी के हिसाब से वापस फिर से वीडियो बना के अपलोड करूंगा। यदि आप लोगों के डाउट क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, आपके डाउट जिस हिसाब से आएंगे उसी हिसाब से आपको मैं आगे वाली जो वीडियो है वो प्रोवाइड कराऊंगा। धन्यवाद आप लोगों का जुड़ने के लिए।